Audio Jungle.
Subscribe करें B news को और बेल आइकन दबाएँ।
दिल्ली एनसीआर समेत खासकर उत्तर भारत के कई राज्यों में आंधी तूफान से लोगों को फिलहाल निजात मिलती नहीं दिखाई दे रही है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी की ओर से चक्रवाती तूफान सागर को लेकर हाई अलर्ट जारी किया गया है। ये तूफान अदन की खाड़ी से शुरू हुआ है। तूफान के आधा दर्जन राज्यों में सक्रिय रह सकता है। गुरुवार को दिल्ली के मौसम खराब होने के पीछे कारण इस तूफान को ही बताया जा रहा है। वहीं कहा जा रहा है कि इससे दिल्ली एनसीआर सीधे तौर पर प्रभावित नहीं होगा, लेकिन तूफान का आंशिक असर यहां पर भी होगा। उधर चक्रवात के चलते यूपी, राजस्थान, दिल्ली, उसके आसपास पश्चिमी यूपी, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और हरियाणा में अगले कुछ दिनों में आंधी तूफान आने की संभावना है। गुरुवार को भारतीय मौसम विज्ञान विभाग की वरिष्ठ अधिकारी डॉक्टर के सथी देवी ने बताया था कि अगले तीन दिनों तक दिल्ली एनसीआर में धूल भरी आंधी का मौसम बना रहेगा। सथी देवी के मुताबिक जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, यूपी, राजस्थान, दिल्ली एनसीआर के साथ उत्तर पश्चिम इलाकों में आंधी तूफान आने की संभावना है। राजस्थान में भी कमोबेश ऐसे ही हालात रहेंगे। वहीं इससे पहले दिल्ली में गुरुवार को भी दोपहर तक जहां गर्मी ने लोगों का दम निकाला, वहीं शाम को आंधी ने और परेशानी बढ़ा दी। पालम में हवा की गति चौसठ किलोमीटर प्रति घंटे रही। दिल्ली एनसीआर में चली धूल भरी आंधी। मौसम विभाग के अनुसार शुक्रवार और शनिवार को भी शाम या रात में आंधी आएगी। इस दौरान हवा की गति 50 से 70 किलोमीटर प्रति घंटे रह सकती है। लिहाजा दिन में गर्मी परेशान करेगी। राजधानी में गुरुवार को औसत अधिकतम तापमान इकतालीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस रहा। सबसे गर्म क्षेत्र पालम रहा, जहां तापमान तैंतालीस दशमलव दो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। गुरुवार इस सीजन का सबसे गर्म दिन रहा। इससे पहले 15 मई को पालम में तापमान तैंतालीस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस था। मौसम विभाग के अनुसार शुक्रवार को तापमान 42 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच सकता है। इस पूरे सप्ताह तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के ऊपर रहेगा। वहीं लगभग रोजाना आ रही आंधी से परेशानी बढ़ती जा रही है। घरों में जहां रोज मिट्टी की मोटी परत जम रही है, वहीं स्थानीय निकायों के लिए आंधी में गिरे पेड़ों को हटाना मुसीबत बन रहा है। गिरे हुए कई पेड़ अब भी ट्रैफिक के लिए समस्या बने हुए हैं। कई पेड़ काफी खतरनाक तरीके से गिरे हुए हैं। कुछ पेड़ अपनी जड़ों से हिलकर घरों, बिजली के तारों के सहारे टिके हुए हैं। इस वजह से भी लोग सहमे हुए हैं।